नमस्कार दोस्तों, बंगाल में दूसरे चरण के विधानसभा चुनाव संपन्न होने के साथ ही बंगाल में और भी तेजी से राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ गई हैं। आपको बता दें, दूसरे चरण में 30 विधानसभा सीटों पर मतदान संपन्न हो चुका है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस 30 विधानसभा सीटों में बंगाल की सबसे हॉट सीट नंदीग्राम काफी खासा चर्चाओं में रही। अब इन 30 विधानसभा सीटों को लेकर एक बड़ा ओपिनियन पोल निकलकर सामने आया है। इस ओपिनियन पोल के मुताबिक दूसरे चरण के 30 सीटों में भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं इसी के साथ ही नंदीग्राम सीट का भी बड़ा ओपिनियन पोल निकलकर सामने आया है। इस सीट पर किसकी जीत हो सकती है हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन आपको बता दें बंगाल में सबसे ज्यादा फोकस सभी राजनीतिक पार्टियों का नंदीग्राम सीट पर सबसे ज्यादा है, क्योंकि नंदीग्राम सीट से जहां एक तरफ बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee खुद चुनावी मैदान में हैं, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी mamata banerjee के खिलाफ चुनाव मैदान में है। हालांकि mamata banerjee और शुभेंदु अधिकारी दोनों के किस्मत का फैसला ईवीएम में कैद हो चुका है। हालांकि आज दूसरे चरण के दौरान कई खबरें ऐसी निकलकर सामने आई कि कई जगहों पर ईवीएम गड़बड़ निकली, यानी कि खराब निकली, जिससे काफी असुविधा का सामना करना पड़ा। जी हाँ दोस्तों, 30 सीट और नंदीग्राम सीट के ओपिनियन पोल क्या कहते हैं आपको डिटेल से इसके बारे में जानकारी देंगे। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या बंगाल में एक बार फिर से mamata banerjee सरकार बनाने में कामयाब हो पाएंगी, या फिर भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से 200 प्लस सीटें जीतने का दावा कर रही है, क्या भारतीय जनता पार्टी सत्ता परिवर्तन कर पाएगी? आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें बंगाल में पहले चरण का चुनाव 27 मार्च को संपन्न हुआ था और दूसरे चरण का चुनाव आज संपन्न हो गया है। आपको बता दें दूसरे चरण के दौरान रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई है। जी आपको बता दें बंगाल में दूसरे चरण के दौरान अस्सी दशमलव चार तीन परसेंट वोटिंग हुई है। हालांकि 2016 के मुकाबले लगभग 6% वोटिंग कम हुई है। अब बंगाल में 6 चरणों के वोटिंग और बचे हुए हैं। हालांकि बंगाल के साथ साथ असम, तमिलनाडु, पुडुचेरी और केरला में भी विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं। हालांकि आपको बता दें 29 अप्रैल को सभी पांचों राज्यों के चुनाव संपन्न हो जाएंगे और 2 मई को नतीजे सामने आएंगे, तब जाकर यह क्लियर हो पाएगा कि किस राज्य में किसकी सरकार बन रही है। लेकिन इस बीच दूसरे चरण के 30 विधानसभा सीटों और नंदीग्राम सीट का बड़ा ओपिनियन पोल निकल कर सामने आया है। जी आपको बता दें, यह ओपिनियन पोल डिजिटल माध्यम से कराया गया है। हालांकि कई बड़ी कंपनियों ने भी डिजिटल माध्यम का प्रयोग करते हुए बंगाल चुनाव को लेकर कई ओपिनियन पोल भी जारी किए। अब 30 विधानसभा सीटों को लेकर जो डिजिटल ओपिनियन पोल निकलकर सामने आया है, उसमें भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। जी आपको बता दें, इस ऑनलाइन सर्वे में लोगों से सवाल पूछा गया था कि दूसरे चरण की 30 विधानसभा सीटों में से भारतीय जनता पार्टी और टीएमसी को कितनी कितनी सीटें मिल सकती हैं। आपको बता दें, इसमें 10,300 लोगों ने अपना वोट दिया है। हालांकि यह संख्या भी कम नहीं है, क्योंकि बड़े-बड़े मीडिया चैनलों ने 20 से तीस हजार लोगों से सवाल पूछकर अपने-अपने ओपिनियन पोल जारी किए थे। अब इस ऑनलाइन सर्वे में भी दस हजार से ज्यादा लोगों ने अपने वोट दिए हैं। इसमें चार क्वेश्चन रखे गए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी 26 सीट, टीएमसी 3 सीट, जिसमें 8% लोगों ने अपने वोट दिए हैं। 8% लोगों ने माना है कि भारतीय जनता पार्टी 26 सीट जीत सकती है, टीएमसी 3 सीट। वहीं दूसरे में जो ऑप्शन रखा गया था उसमें भारतीय जनता पार्टी 16 सीट, टीएमसी 13 सीट, जिसमें 4% लोगों ने अपना मत दिया है। 4% लोगों ने माना है कि बीजेपी 16 और टीएमसी 13 सीटें जीत सकती है। तीसरे ऑप्शन में पूछा गया था कि भारतीय जनता party 5 plus minus seat, TMC 24 plus minus seat, जिसमें सबसे हाईएस्ट तिरासी परसेंट लोगों ने अपने वोट शामिल किए हैं। यानी कि इस दस हजार से ज्यादा वोट में से तिरासी परसेंट लोगों का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी को 5 से कम ज्यादा सीटें मिल सकती है। वहीं टीएमसी के खाते में 24 सीटों से थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है। वहीं चौथे ऑप्शन में पूछा गया था कि कुछ कह नहीं सकते हैं, इस पर 5% लोगों ने अपने मत दिए हैं। यानी कि 5% लोगों का कहना है कि ये जितने भी आंकड़े हैं उस पर हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन तिरासी परसेंट लोगों का मानना है कि इन दस हजार वोटिंग में से भारतीय जनता पार्टी को 5 प्लस माइनस सीटें मिल सकती है, वहीं टीएमसी को 24 प्लस माइनस सीटें मिल सकती हैं। हालांकि आपको दे दें, चुनाव से पहले कई कंपनियों ने, टीवी चैनलों ने अपने अपने ओपिनियन पोल जारी किए थे, जिसमें ममता बनर्जी की एक बार फिर सत्ता में वापसी होती हुई दिखाया गया था। एबीपी news, times now, CNX सहित कई चैनलों ने टीएमसी को 150 से ऊपर सीट मिलने की बात कही थी। हालांकि भारतीय जनता पार्टी भी 100 का आंकड़ा छूती हुई दिखाई दे रही थी। इससे कहीं न कहीं देखा जा सकता है कि बंगाल में भारतीय जनता पार्टी और टीएमसी के बीच कांटे का मुकाबला है। तो चलिए आपको बंगाल की उस हाट सीट का जो सर्वे निकलकर सामने आया है उसके बारे में बताते हैं। आपको बता दें, नंदीग्राम सीट को लेकर भी एक ऑनलाइन सर्वे कराया गया है। जैसा कि आपको पता होगा, इस सीट से बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी मैदान में है, तो वहीं बीजेपी के प्रत्याशी शुभेंदु अधिकारी जो कि टीएमसी से ही निकलकर बीजेपी में शामिल हुए हैं, वो मैदान में हैं। हालांकि जैसा चुनावी माहौल दिख रहा था उससे ऐसा ही लग रहा था कि ममता बनर्जी और शुभेंदु अधिकारी के बीच कांटे की टक्कर थी। हालांकि इसको लेकर एक डिजिटल सर्वे निकलकर सामने आया है। आपको बता दें, इस ऑनलाइन सर्वे में पूछा गया था कि नंदीग्राम सीट पर किसकी जीत हो सकती है, ममता बनर्जी या फिर भारतीय जनता पार्टी के नेता शुभेंदु अधिकारी की, जिसमें आपको बता दें उन्नीस हजार लोगों ने अपने वोट दिए हैं। उन्नीस हजार का आंकड़ा कम नहीं होता है। इसमें चार ऑप्शन रखे गए थे, जिसमें पहला ऑप्शन में पूछा गया था कि ममता बनर्जी को पैंतीस परसेंट, शुभेंदु पैंसठ परसेंट, जिसमें ग्यारह परसेंट लोगों ने माना था कि ममता बनर्जी के जीतने के चांस पैंतीस परसेंट है और शुभेंदु अधिकारी के जीतने के चांस पैंसठ परसेंट है। वहीं दूसरे ऑप्शन में पूछा गया था कि ममता बनर्जी के जीतने के चांस पचास परसेंट, शुभेंदु अधिकारी के पचास परसेंट, तो पांच परसेंट लोगों ने माना था कि दोनों में यानी ममता बनर्जी और शुभेंदु अधिकारी के बीच कांटे की टक्कर है। पांच परसेंट लोगों ने माना था कि ममता बनर्जी भी यहां से जीत सकती हैं और शुभेंदु अधिकारी भी यहां से जीत सकते हैं। वहीं तीसरे में पूछा गया था कि ममता बनर्जी पैंतालीस परसेंट, शुभेंदु पचपन परसेंट, जिसमें तीन परसेंट लोगों ने माना था कि ममता बनर्जी के जीतने के चांस पैंतालीस परसेंट है और शुभेंदु अधिकारी के जीतने के चांस पचपन परसेंट है। वहीं अंत में पूछा गया था कि ममता बनर्जी पचासी परसेंट, शुभेंदु अधिकारी पंद्रह परसेंट, जिसमें सबसे ज्यादा इक्यासी परसेंट लोगों ने अपने मत दिए हैं। आपको बता दें उन्नीस हजार वोट में से इक्यासी परसेंट लोगों ने माना है कि ममता बनर्जी के नंदीग्राम सीट से जीतने के चांस पचासी परसेंट है, जबकि शुभेंदु अधिकारी के नंदीग्राम सीट से जीतने के चांस पंद्रह परसेंट है। हालांकि ये ऑनलाइन मीडिया द्वारा कराया गया सर्वे है, इसमें माना जा सकता है कि थोड़ी बहुत गलतियां हो सकती हैं, लेकिन फिर भी इक्यासी परसेंट लोगों ने नंदीग्राम सीट से ममता बनर्जी को जीतने का चांस पचासी परसेंट माना है और शुभेंदु अधिकारी के जीतने का चांस पंद्रह परसेंट माना है। हालांकि आपको बता दें छह चरण के और चुनाव बचे हैं और नतीजे दो मई को सामने आएंगे, लेकिन जिस तरह से नंदीग्राम में रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई है उससे कहीं न कहीं यह समझा जा सकता है कि यहाँ पर दोनों का पलड़ा भारी हो सकता है। लेकिन आपको क्या लगता है नंदीग्राम सीट से किसकी जीत हो सकती है, ममता बनर्जी की या फिर शुभेंदु अधिकारी की? आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। हालांकि आपको बता दें दूसरे चरण के दौरान कई जगहों पर छिटपुट हिंसा भी हुई। खुद ममता बनर्जी नंदीग्राम पोलिंग बूथ पर अपना डेरा जमाई हुई थी।
इस दौरान चुनाव आयोग पर ममता बनर्जी ने जमकर भड़ास निकाली। साथ ही चुनाव आयोग पर भड़कते हुए ममता बनर्जी ने कोर्ट जाने की धमकी दी है। जी आपको बता दें, दूसरे चरण के दौरान छिटपुट हिंसा के बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने उनके द्वारा की गई शिकायतों पर कार्रवाई न करने को लेकर निर्वाचन आयोग पर निशाना साधा है। हाई प्रोफाइल सीट-नंदीग्राम समेत विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों में छिटपुट हिंसा और मामूली झड़प की घटनाएं सामने आई। हालांकि कई जगहों पर ईवीएम में खराबी होने की भी शिकायतें सामने आई, जिसके कारण मतदाताओं को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। लेकिन फिर बाद में या तो ईवीएम बदल दिया गया या फिर उस ईवीएम को ठीक कर लिया गया। हालांकि ममता बनर्जी ने नंदीग्राम सीट पर हुई हिंसा को लेकर कई शिकायतें दर्ज कराने के बावजूद निर्वाचन आयोग द्वारा उन पर कार्रवाई न करने को लेकर उसे आड़े हाथों लिया है। इस मुद्दे पर कोर्ट जाने की धमकी दी है। ममता बनर्जी ने अपने शिकायत में बूथ कब्जाने और बोयल में बड़े पैमाने पर फर्जी मतदान के आरोप भी लगाए हैं। नंदीग्राम के बोयल में बूथ नंबर सात के बाहर बैठी ममता बनर्जी ने कहा कि हम सुबह से तिरसठ शिकायतें दर्ज करा चुके हैं, लेकिन एक पर भी कार्रवाई नहीं हुई है। हम इसे लेकर कोर्ट जाएंगे। उनका कहना है कि यह अस्वीकार है। निर्वाचन आयोग अमित शाह के निर्देश के मुताबिक काम कर रहा है। ममता बनर्जी की पार्टी के कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया था कि यहाँ कई मतदाता अपना वोट नहीं डाल पाए। ममता ने कहा कि अन्य राज्यों के गुंडे यहाँ पर अराजकता फैला रहे हैं। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने स्थिति के बारे में शिकायत करने के लिए पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ को भी फोन किया था। ममता बनर्जी के फोन करने के बाद राज्यपाल ने ट्वीट किया, ममता बनर्जी द्वारा फोन पर कुछ समय पहले उठाए गए मुद्दे से संबंधित अधिकारियों को अवगत करा दिया गया है। ट्वीट में आगे लिखा गया कि निर्वाचन आयोग के एक अधिकारी ने कहा कि दूसरे चरण में जिन 30 सीटों पर वोटिंग चल रही है, वहां पर शाम छह बजे तक लगभग साढ़े अस्सी परसेंट मतदान दर्ज हुआ है। हालांकि आपको बता दें, हालांकि टीएमसी ने ईवीएम पर भी कई सवाल खड़े किए। ईवीएम को लेकर टीएमसी ने कई शिकायतें दर्ज करा डाली। इन शिकायतों का पूरा चार्ट बनाकर टीएमसी ने चुनाव आयोग को भेज दिया है। टीएमसी ने खराब ईवीएम से लेकर दूसरी ईवीएम भेजने तक के आरोप लगाए। हालांकि कुछ छिटपुट घटनाओं के बीच मतदान काफी शांतिपूर्ण रहा और सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और रिकॉर्ड तोड़ मतदान हुआ है।